नमस्ते, मेरा नाम डॉक्टर अमोल केड़कर है, मैं एक साइक्याट्रिस्ट हूँ और अकोला महाराष्ट में प्रैक्टिस करता हूँ आज जो वीडियो में आपके सामने लेकर आया हूँ, उसे लाने में मुझे बहुत ज़्यादा गर्व नहीं हो रहा है, बलकि एमबरेस्मेंट ज़्यादा हो रही है मैं आपको वीडियो का बैगराउंड बता दू, दो दिन पहले जो आज तक की सबसे बड़ी जर्नलिस्ट खुद को कहला थी है, अन्जना ओम कशप, उन्होंने डॉक्टर्स के साथ बहुती एक भद्दा मजाग किया, बहुत ज़्यादा डॉक्टर्स को डिफेम किया, और वो वीडियो बहुत ज़्यादा वाइरल हो रहा है, उस वीडियो में अन्जना ओम कशप, जो खुद को बहुत बड़ी जर्नलिस्ट कह रहाती है, वो मुझफूरपूर के एक हस्पिटल में गई, और वहां के on duty डॉक्टर को उन्होंने हरास करने की कोशिश की, टॉर्चर करूँ, ये बताने के लिए कि जर्नलिस्ट कैसे डॉक्टर को हरास करते है, स्यूटो जर्नलिसम करते है, टी यार पी बढ़ाने के लिए, और डॉक्टर को कि इतना डिफेम करने की कोशिश कर रहे है, नमबर वन, और नमबर टू ये वीडियो के थुरू में मेरा प्रोटे के ICU में गुसे, यह मेरे समझ के बाहर है, Whose permission did you take and come in the ICU? जब कोई डॉक्टर वहां काम कर रहा है और लोग की जान बचाने में जुडा हुआ है, जुटा हुआ है, तब आप उनको harass कैसे कर रहे थे, torture कैसे कर रहे थे, आपको permission किस ने दी, उनको abstract करने की, उनको सवाल पूछने की, यह मेरे समझ के पूरी तरह बाहर है, आप journalism पड़े है, आपको इतना sense नहीं है, कि कोई डॉक्टर उसका काम कर रहा है, तो इसको abstract करना एक बहुत बड़ा गुना है, यह basically pseudo journalism है, fake propaganda है, जो बिलकुल करना नहीं चाहिए, नमबर तीन, fake reporting करने में माहिर है, actually वो डॉक्ट खुद का काम अच्छी तरह से निभा रहे थे, जितने भी patients अंदर आ रहे थे, उनको बचाने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन fake propaganda के कारण यह पूरी तरह फस गई है, इसी bogus journalism के कारण आज इतना violence बढ़ रहा है, क्योंकि लोगों को लगने लगा है, कि doctors अपना काम पूरी श पढ़ाई में बिताते हैं, पहले MBBS की entrance देते हैं, बाद में PG के entrance देते हैं, पूरी exam देते हैं, और वो pass होने के बाद, पूरे integrity से, पूरे passionately, पूरे dedication के साथ अपना काम करते हैं, और यह doctors को बाद में, कोई journalist आके, उनको defame करने की कोशिश करते हैं, उनको harass करने की दिखाना था कि मैं कितनी popular हूँ, और doctors का profession कितना खराब है, तो जैसे मैंने कहाँ, यह pseudo journalism है, यह false journalism है, इसमें कोई भी truth नहीं है, वो चो doctor वहाँ कान कर रहे थे, वो बहुती soft spoken थे, अगर और कोई doctor होता, तो इनने ICU के बाहर फेक देता, लेकिन unfortunately यह ICU में टिकी रही और उन कि आज हमको stand लेना चाहिए, ऐसे लोगों के खिलाफ, ऐसे journalist के खिलाफ, ऐसे mob के खिलाफ, जो doctors को bad light में बताने की कोशिश करते हैं, हमने stand लेना चाहिए, हमने united रहना चाहिए, और हमारा fight जो है, वो justice के लिए continue रखना चाहिए, जब हम fight continue रखेंगे, तभी हमें success इसमें म खराब करने की, उनका जो character है, वो assassinate करने की कोशिश की, उन्हें पूरे Delhi region में और Delhi के NCR region में उन्हें treatment ही न दी जाए, कोई भी doctor उन्हें treatment देने के लिए मना कर दे, तो इनको मालूम पड़ेगा कि doctors की importance कितनी है, जो general public है, non-medicos है, मैं उन्हें ये बताना चाहूँगा, कि आप ये जो गंदी स्टोरी, जो निगेटिव स्टोरी doctors के खिलाफ फैला रहे है, ये उसे बिलकुल न सुने, ये वीडियो के थूरू में बताना चाहूँगा, कि हम अंजना ओम कशब के against legal action लेने वाले है, medical protection act के तहत, harassing the doctor, torturing the doctor, और obstructing his duties, ये legal way के थूरू हम अंजना ओ जितने भी लोग हो सके उतने जाके facebook पे इनका page dislike करिये, इनका channel जो है वो unsubscribe करिये, सबसे important चीज ये है, हम ये चाहते है कि हम साथ में खड़े रहे और ये fake journalism को हम जड़ से उखाड़ दे, ताकि आज तक channel जो इतना बड़ा channel है, वो उनको अंजना ओम कशब को अपने job से fire क सके, साथ ही में हम ये चाहते हैं कि अंजना ओम कशब वो डॉक्टर को जाके publicly apologize करे, नहीं इतना नहीं उनसे बलगी पूरे इंडिया के जो डॉक्टर से उनको publicly apologize करे और ये कहे कि उन्होंने जो भी काम किया वो गलत था, और डॉक्टर से noble professional अपना काम अच्छी से कर रहे अगर ये वीडियो आपको पसंद आता है, तो ये वीडियो को जरूर लाइक करिए, ये वीडियो को शेर करिए, ताकि maximum लोगों को मालूम पड़े कि जो डॉक्टर से अपना काम कर रहे है, जो selfless काम कर रहे है, 24 hours काम कर रहे है, वो अच्छी तरह से काम करते हैं और ये बो अजा बोक बोक बॉक़् एंडे आता है service का मुन्म कर रहे हैं और लाइक के खारे से काम कर रहे है, खारे से काम कर रहे है, तो ये रहे हैं, तो ये वीडियो क CarrieUNG